सब्सक्राइब करें city news jharkhand व पाएं झारखंड की तमाम खबरें।
पांकी प्रखंड के नौडीहा वन पंचायत के कोरवाटाड़ के ग्रामीणों ने शनिवार की दोपहर सड़क निर्माण की मांग सहित गांव की प्रमुख समस्याओं को लेकर बैठक की, जिसमें दर्जनों की संख्या में लोग उपस्थित हुए। बैठक में मुख्य रूप से गांव की एकमात्र कच्ची सड़क की मरम्मत अथवा निर्माण की मांग को लेकर एक स्वर में आवाज बुलंद किया गया। मौके पर मौजूद ग्रामीण बलराम उरांव, पूरन उरांव, रमेश उरांव, अनुज उरांव, भुवनेश्वर उरांव, नंद किशोर उरांव, प्रदीप उरांव सहित अन्य लोगों ने बतलाया कि कोरवाटांड़ गांव में बीते 35 से 40 वर्षों से आदिवासी समाज के लोग निवास कर रहे हैं। इस गांव में कुल 16 मकान है व लोगों की जनसंख्या लगभग 80 से 100 के बीच है। बावजूद इस गांव में जाने के लिए कोई सड़क नहीं है। लोग पगडंडियों के सहारे ही आना जाना करते हैं, जिससे उन्हें बरसात के दिनों में काफी दिक्कतें होती है। ग्रामीणों ने कहा कि इस हेतु कई बार अधिकारियों एवं जनप्रतिनिधियों से गुहार भी लगाया गया, बावजूद आज तक कोई पहल नहीं हुई। इस बार पुनः ग्रामीण एकजुट होकर पंचायत के मुखिया सहित प्रखंड के अधिकारियों से लिखित आवेदन सौंपकर मदद की गुहार लगाने का निर्णय लिया है। बता दें कि अत्यंत सुदूरवर्ती गांव कोरवाटाड़ प्रखंड मुख्यालय से महज 8 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। वहीं गांव से सटे अमानत नदी एवं जंगल इस गांव की सुंदरता को चार चांद लगाने का कार्य करता है। अब देखना यह होगा कि प्रकृति की गोद में बसे इस गांव में आदिवासी समाज के लिए एकमात्र सड़क की मांग कब पूरी होती है। पांकी से अनुज प्रसाद की रिपोर्ट।
क्या नाम है आपका?
पुरानो राव,
किस गांव में रहते हैं आप?
ग्राम कोरवाटांड़।
क्या समस्याएं हैं आपकी, बताइए।
हम लोग का समस्या है, रोड का समस्या है, निकलने के लिए साधन नहीं मिल रहा है
और क्या समस्या है?
और पानी का व्यवस्था भी, भी न, अभी नहीं है। एगो चनमीनार है तो उसमें भी पानी अभी नहीं है, उतना हल्का फुल्का चलता है, निकलता है, नहीं आता है।
धूप रहता है तो आता है, धूप नहीं रहता है तो नहीं आता है।
अब इस कारण है जो अभी प्रधान योजना वाला कॉलोनी आवास नहीं मिला है, कुछ कुछ अब बाकी रह गया है,
हाँ, बाकी रह गया है।
अभी छपा है।
क्या नाम है आपका?
रमेश उरांव,
किस गांव में रहते हैं आप?
कोरवाटांड़ में।
आज जो आप लोग यहाँ जुटे हुए हैं काफ़ी संख्या में, क्या मामला है, क्या समस्याएं हैं, बताइए।
समस्या है सर, रोड के लिए दिक्कत बहुत है। पानी पुनी नहीं मिलता है जल्दी, धूप रहता है तो आता है पानी, नहीं आता है तो नहीं आता है जल मीनार में।
तो इसके लिए कभी आप लोग मुखिया या फिर जनप्रतिनिधि कोई संपर्क किए?
संपर्क तो नहीं किए हैं।
मतलब कहें कहें कहें।
क्या नाम है आपका?
भुवनेश्वर ग्राम कोरवाटांड़ में, पंचायत नौडीहा।
किस गांव में रहते हैं आप? पंचायत? आज आप लोग यहाँ जुटे हुए हैं, क्या मामला है बताइए।
हम लोग जुटने का कारण ये है कि हम लोग को रोड का मामला है, बहुत आने जाने में दिक्कत हो रहा है, यही के चलते और पानी भी बहुत कम यहाँ है। पानी जैसे धूप रहता है तो आता है, नहीं तो पानी वो नहीं आता है।
कोरवा टांड़ कुछ वर्ष पहले बेचिरागी गांव जाना जाता था। कब से आप लोग यहाँ निवास कर रहे हैं? क्या सच्चा
हम लोग लगभग चालीस बरस से कर रहे हैं यहाँ निवासी के।
किस तरह की भूमि है यहाँ?
यहाँ भूमि है, बंदोबस्ती है।
कितने लोग निवास करते हैं लगभग?
यहाँ लगभग पंद्रह बीस घर हैं।